अब दोस्तों नमस्कार स्वागत आप सभी लोगों का स्टडी आईक्यू पर दोस्तों स्टडी आईक्यू पर साथ आप लोग जुड़ चुके हैं और मैं शुबं सर्था लिया एक और विशेप एक और टॉपिक पर बात करने के लिए आज रूआ को दोस्तों आप चाहें तो इस्टाग्राम और फेस्बूक के माथिम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं दोस्तों जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं उस टॉपिक का संबंद है उत्तर परदेश की दूधवा टाइगर रिजर्व से तो कुछी दिन पहले मैंने आपसे बात कर is among those 14 tiger reserves of the country which got CATS accreditation conservation assured tiger standards दोस्तों अगर आप उत्तर प्रदेश state exams की तैयारी कर रहे हैं कोई भी exam के लिए अगर आप prepare कर रहे हैं तो आपके लिए study IQ के बहतरी smart courses available है यह सारे के सारे courses आपको बहुत ज़्यादा help करेंगे कुछ समय पहले international tigers day के दिन union minister for environment, forest and climate change had announced that 14 tiger reserves in India have received accreditation of the global conservation assured tiger standards तो conservation assured tiger standards यह एक ऐसी accreditation है यह कैसा map dand है जिसको अगर हम समझे तो हिंदी में इसका अर्थ है बागों के सनरक्षन के लिए कुछ map dand सुनिश्चित किये जाते है यानि के in order to conserve tigers there are certain standards which are to be met any tiger reserve globally if is able to assure all those standards that tiger reserve gets the cats accreditation कोई भी tiger reserve अगर हो सारे के सारे map dand जो बागों के सनरक्षन के लिए ज़रूरी होते हैं पूरा कर देता है तो उसको cats accreditation मिल जाता है जिसका आर्थ ये है कि यहाँ पर बाग जो है वो काफी सुरक्षित और सनरक्षित जो है वो रहे तो हिंदोस्तान के अंदर कुछी दिन पहरे 14 tiger reserves को ये accreditation मिला था जिसमें उत्तर परदेश का दूधवा tiger reserve भी जो है वो शामिल है क्या होता है ये cats accreditation conservation assured tigers standards ये एक globally accepted conservation tool है that sets best practices and standards to manage tigers and encourages assessment to benchmark progress विश्वस्तर पर स्वीक्रीत एक सनरक्षन उपकरर है एक globally accepted conservation tool है जो ये सुनिश्चित करता है कि क्या किसी particular area में किसी particular protected सनरक्षित area में किसी particular tiger reserve में tigers की सुरक्षा के लिए उनके सनरक्षन के लिए सारे माप जो निर्धारित है क्या वो पूरे हो रहे हैं कुछ standard set किये जाते हैं कि ये 10-15 चीज़ें अगर होंगी तभी tiger का सनरक्षन tiger conservation जो है वो assure किया जा सकता है किसी भी protected area देश भरके और दुनिया भरके वो सारे के सारे tiger reserves या वो सारे के सारे protected areas जो ये सारे के सारे standards पूरे कर देते हैं उनको tiger conservation के लिए अच्छा area माना जाता है और ये hope की जाती है कि वहाँ पर मौझूद tigers के को किसी भी प्रकार का खत्रा जो है वो नहीं है और ऐसे areas को क्यूंकि secure माना जाता है इस वजह से इनकी importance इनकी relevance जो है are the building blocks of wild tiger conservation ऐसे habitats ऐसे आवास जो tigers को बचाने के tigers को संद्रक्षन में समर्थन करते हैं help करते हैं वो बहुत important है वो एक building blog है जिससे हम अविश्व के बागों का संद्रक्षन कर पाएंगे तो हम सारे के सारे tiger reserves जो है जिनको ये accreditation मिल जाता है वो important हो जाते है TTS के अगर website पर जाके देखे तो it is a set of criteria which allow tiger sites to check if their management will lead to successful tiger conservation एक पूरी की पूरी list है जिसमें कुछ parameters जो है वो define किये गए है माल लीजिए अगर हम एक tiger reserve को operate कर रहे हैं तो हम अपनी performance को evaluate कर सकते हैं कि क्या मेरे पास ये point number one को मैं पूरा करता हूं मेरा tiger reserve हाँ जी पूरा करता है दूसरे को करता है तीसरे को करता है fourth और fifth को नहीं करता है अगर मैं इन सारे के सारे parameters को fulfill कर रहा हूं तो मेरी management जो है वो अच्छी है और मैं tiger conservation में help जो है वो कर पाँ ये जो है CATS accreditation जो है वो 2013 में launch किया गया था as a part of t into two tiger population को double करने का एक global aim है विश्व भर में बागों की जनसंख्या को दो गुना करना है 2022 तक उसके लिए ये special दोस्तों ये भी important हो सकता है it can be an important question in exams 2 into 2 sorry t into 2 mission is related to it is related to tiger conservation a global mission which aims to double the tiger population double the tiger population t for tiger into 2 double the tiger population by the year 2022 2022 2022 तक बागों की जनसंख्या को दो गुना करने का लक्षे जो है वो इसके इंतरगत रखा गया है और यही t into 2 जो mission है इसके आधीन आता है ये CATS accreditation tigers का population double तभी हो पाएगा जब उनको sunraction मिलेगा और sunraction कहां मिलेगा sunraction मिलेगा ऐसे protected areas में जिनको CATS का accreditation जो है वो मिला हुआ है तो हाल ही में 14 टाइगर reserves को ये accreditation जो है वो मिला था वो कोन-कोन से 14 टाइगर reserves थे इसमें आता है मानस एंड काजी रंगा और और अरांग तो असम के मानस काजी रंगा और अरांग जो है वो आते हैं तो उत्तर परदेश अगर आब स्टेट के एक्जामत की तैयरी कर रहे है तो ये topic important हो जाता है उत्तर परदेश का दूधवा reserves वो इसमें आते हैं हम यहाँ पर बात कर रहे हैं दूधवा टाइगर रिजर्फ की तो उत्तर परदेश का दूधवा टाइगर रिजर्फ जो है दूधवा नैशनल पार्क और दूधवा टाइगर रिजर्फ इस लोकेटेड इन लखीमपुर खेरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर परदेश उत्तर परदेश के लखीमपुर खेरी जिले में ये मौझूद है बिलकुल भारत और नेपाल की सीमा के साथ में ये जिला और ये दूधवा नेशनल पाग के दूधवा टाइगर रिजर्फ जो है वो मौझ है ये किससे बनता है दो वाइल लाइफ के का सवाल आ सकता है विच नेशनल पार्क और विच टाइगर रिजर्व इस फॉर्मड बाइ जॉइनिंग दी एरिया जॉफ किशनपुर एंड केतरनाई घाट वाइड लाइफ सेंचुरी तो याद रखना है दूदवा टाइगर रिजर्व जो है वो इन दो वाइड गया है यह एक excellent natural forest और green area है तो यहाँ पर काफी सारी हर्याली है और जंगल का यह इलाका है अगर हम देखें तो यहाँ पर हम देख पाएंगे यह है लखीम पूर खेरी का जिला तो लखीम पूर खेरी जिला जो है इसके बिलकुल साथ में नेपाल बॉर्डर है लखीम पू मजूद है यह दूधवा tiger reserve दूधवा जो है it became tiger reserve in 1979 1989 में यह tiger reserve जो है वो बना था किशनपूर wildlife century और कातरनाई घाट wildlife century मिल करके दूधवा tiger reserve जो है वो बनाते हैं दूधवा tiger reserve जो है वो एक protected area है जो लखीम पूर खेरी और बहराईच जिलों के बीच में आता है ज्यादा त करीब 1284 वर्ट किलोमेटर में यह पूरा का पूरा इलाका जो है वो फैला हुआ है और यह north eastern boundaries का जो पूर उतरी सीमा है वो भारत और नेपाल की सीमा के साथ में मिलती है जहां से मोहाना नदी हो करके गुजरती है तो मोहाना river जो है वो यहां से हो करके गुजरता है यह is home to the one of the finest forests of India हिंदोस्तान के सबसे बहतरीन जंगलों में से एक जो है वो यहां पाए जाते हैं some of these trees are as old as 150 years and are over 70 feet tall डेर सो साल से भी जादा पुराने पेड यहां पर मौजूद है और उसी के साथ में 70 feet की उल्चाई वाले पेड जो है वो यहां पर देखने को मिलते है इस अंदाजन 106 से 118 बागों की संख्या जो है वो मौजूद है टाइगर्स के अलावा बागों के अलावा यहां पर स्वैंप डियर दल दली हिरन जिसको कहते हैं सांबर डियर बार्किंग डियर स्पॉटिड डियर हॉग डियर यानि के हिरन की अलग-अलग प्रजातिया है इ और यह बहुत ही कम ऐसे इलागे हैं जहांपे टाइगर और राइनोसार से एक साहने को मिलते हैं तो इंडियन राइनोसारस और टाइगर जो है वो एक साहते में हमको इस दूदवा डाइगर ऻेगर के लिए आक हास ही है यह उनाउसमेंट कब किया गया था मैंने आपको बत celebrated on July 29 तो हर वर्ष 29 जुलाई को विश्व बाग दिवस्चोय वो मनाया जाता है इसका लक्षे ये है कि इस प्रजाती को इस पर्टिकुलर जानवर को बचाय रखने के लिए जाग रुपता जो है वो पैदा की जा सके तो हर साल 29 जुलाई को ये दिन मनाया जाता है इस दिन की शुरुवात जो है वो 2010 में हुई थी when 13 टाइगर रेंज कंट्रीज केम टुगेधर टु क्रियेट टी इंटु टु दो हजार दस में इस दिन को स्थापित किया गया था जो दुनिया के 13 टाइगर रिजर्व वाले देश जो है वो एक साथ आकर के उन्होंने एक मिशन एक जो है वो बनाया था जिसका नाम था T into 2 याद रखिएगा T into 2 क्या है Tigers की population को डबल करने का एक लक्षे है तो इन सभी देशोंने मिल करके एक लक्षे रखा था कि 2022 में Tiger population को जो है वो डबल करेंगे इसी के साथ में World Tiger Day भी जो है वो यहां पर स्थापित किया गया था और सा ही साथ Mission Tiger भी जो है उसकी शुरुवात की गई थी जिसके अंतरगत CATS Conservation Assured Tiger Standards की accreditation जो है वो दुनिया भर के Tiger Reserves को दी जा रही है यह है दोस्तों यह पूरा का पूरा News Article I hope हमको विस्तार में इसके बारे में समझाया होगा उत्तर परदेश के दूधवा Tiger Reserves की हम बात कर रहे थे उत्तर परदेश State Exams के अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हमारे बहतरीन Smart Courses मौझूद हैं यह सारे के सारे Courses आपको help करेंगे बहतर तरीके से अपनी preparation को करने में और जल्द से जल्द अपने exam को clear करने हैं तो दोस्तों जरूर भी बेस्ट कीप परकिंग हाट बाई बाई टेक केर जैहिंद